हेलो एवरीवन, समोसा तो हम सभी को खाना बहुत पसंद होता है, लेकिन आज हम समोसा बनाएँगे जिसमें हम न मैदा का यूज़ करेंगे, न ही amchur पाउडर का और न ही धनिया पत्ते का। बहुत ही टेस्टी और यम्मी रेसिपी है, इसे शेयर कर रही हूँ। इसे बनाने के लिए गैस पर कढ़ाई को गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे दो चम्मच मूंगफली के दाने, उसे ड्राई रोस्ट करेंगे एक मिनट के लिए। इसके बाद इसी के साथ हम डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच धनिया, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच जीरा। साबुत धनिया के बीज लिया और इसे भी ड्राई रोस्ट कर लेना है मूंगफली के साथ ही। इसे एक मिनट ड्राई रोस्ट करने के बाद जब मूंगफली क्रैक कर जाए तो इसे उतार के बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और एक थाली में दो कप आटा लेते हैं और चार चम्मच सूजी। साथ में डालेंगे एक चम्मच aajwain हाथ से क्रश करके और स्वादानुसार नमक। इसे डालने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी ghee और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सूखे आटे में ही अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका हम सख्त डो तैयार करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और हमको सख्त डो तैयार करना है। यहाँ पर मैंने डो तैयार कर लिया और ढक करके दस मिनट की रख देंगे। यहाँ पर ड्राई रोस्ट किए हुए मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं। इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका दरदरा पाउडर बना लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसे दरदरा कर लिया है, देखिए आप चाहें तो कूट सकते हैं और इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और इसी जार में मैंने यहाँ पे लिए पाँच छः हरी मिर्च, आप मिर्च अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे यहाँ पर, यहाँ पर आम का अचार है घर का। यहाँ पर amchur पाउडर मैं नहीं यूज करी हूँ, आम के अचार का यूज करी हूँ और थोड़े से कड़ी पत्ते लीव्स। इसे जो है दरदरा कर लेते हैं, आप चाहें तो कूट भी सकते हैं इसे। और इसे एक बर्तन निकाल लेते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर रखेंगे हम कढ़ाई या कोई पैन और उसमें डालेंगे एक चम्मच कुकिंग oil. इसे डालने के बाद इसमें डालते हैं एक चम्मच jeera, कुछ कड़ी पत्ते और साथ में यहाँ पर दरदरा किया हुआ हरा मिर्च, कड़ी पत्ता और जो आम, आम का अचार है उसे, इसे थोड़ा सा एक मिनट के लिए हम भून लेते हैं तेल के साथ। और यहाँ पर उबाले हुए आलू, चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उसे हाथ से क्रश करके डालेंगे, थोड़े सी kishmish और थोड़े से kaju, स्वादानुसार नमक और साथ में डालेंगे एक चम्मच garam masala. इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और आलू को थोड़ा तोड़ते जाएंगे स्पैचुला से। यहाँ पर मैश नहीं करना है, तोड़ना है। और ये ड्राई रोस्ट किए हुए दरदरा मसाला मूंगफली का तैयार किए थे उसे इसे हम डाल देते हैं। स्पैचुला से अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं इस मसाले को। ये हमारी समोसा के लिए फिलिंग यम्मी सी तैयार हो रही है। इसे ढक करके एक मिनट के लिए हम यहाँ पर पकाएंगे। देखिए खोलने के बाद इसे एक बार हम चला लेते हैं अच्छे से। ये हमारा यम्मी सा मसाला तैयार हो चुका है। और उसमें ऊपर से डालते हैं kasuri methi, फ्लेवर के लिए बहुत अच्छा फ्लेवर आता है kasuri methi का। ये हमारा समोसा के लिए मसाला तैयार हो चुका है आलू का। इसे ठंडा होने के लिए एक बर्तन निकाल के रख देते हैं।
आटा को चेक कर लेते हैं। देखिए आटा थोड़ा सा हमारा सॉफ्ट हो चुका है। इसे एक बार अच्छे से मसल लेते हैं और एक बड़ी सी लोई तोड़ लेते हैं। इस तरह से हम लंबा सा रोल बनाएंगे और छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। समोसा बनाने के लिए रोटी की लोई से थोड़ी सी साइज़ में छोटी हो और इसे हम जो है इस तरह से बेल लेते हैं। इसे हम ओरल शेप में बेलेंगे और ना तो बहुत मोटा पत बेलेंगे और ना ही बहुत पतला है। इसे दो पार्ट चाकू से कट कर लेते हैं और इस तरह से एक बार कोन बना के देख लेते हैं। एक पीस को हम इस तरह से उठाते हैं और उंगली पर इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोल्ड करते हैं और पानी लगा के उसे चिपका लेंगे अच्छे से। और इस तरह से कोन हमारा तैयार हो चुका है। आलू की फीलिंग ठंडी हो चुकी है। एक चम्मच आलू भर करके मसाला और इस तरह से ऊपर से हम पानी से ग्रीस करेंगे और इसे चिपकाएंगे। पीछे एक प्लेट लगाते हैं जिससे हमारा समोसा बहुत अच्छा शेप में तैयार होता है। सामने जहाँ जोड़े हैं उसके बैक साइड से हम एक प्लेट देंगे और प्लेट देने के बाद इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए हम वीडियो में अच्छे से दिखा रहे हैं। इस तरह से वन बाय वन मैंने सारे समोसे को भर लिया है। यहाँ पर मैंने बीस बाईस समोसे रेडी कर लिए हैं। अब इसे चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। यहाँ पर गैस पर कढ़ाई रख के उसमें तलन तेल गरम करेंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। देखिए मैं समोसा डाल रही हूँ तो बबल्स नहीं उठ रहे हैं तेल में। गैस का फ्लेम लो मीडियम रखे हैं। हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। इस इस तरह से हल्का तेल जब गर्म रहेगा तो हमारे समोसे बहुत क्रिस्पी बनेंगे और समोसे में बबल्स नहीं आएंगे। अगर समोसे में बबल्स आ जाते हैं तो हमारे समोसे सॉफ्ट होने लगते हैं। यहाँ पर मैं aata ka samosa बना रही हूँ। मैं एक बार फिर आपको याद दिला दूँ, यहाँ पर मैंने यहाँ पर ना तो मैदे का यूज किया है और ना ही amchur पाउडर का, और ना ही यहाँ पर मैंने हरी धनिया की पत्ती का यूज किया है। ये धीरे धीरे समोसे को हमें लो मीडियम फ्लेम पर पलट पलट के फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। यहाँ पर इस तरह से लो मीडियम फ्लेम पर मैं पलट पलट के इसे पका रही हूँ। यहाँ पर देखिए हमारे समोसे का कलर बदलना शुरू हो गया है। गैस का फ्लेम हमेशा लो मीडियम ही रखेंगे, नहीं तो अगर तेज़ आंच पर हम ये समोसा फ्राई करेंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएंगे। aata ka samosa है, मैदे का नहीं है। मैदा का भी अगर हम समोसा हाई फ्लेम पर तलते हैं तो वो भी सॉफ्ट हो जाते हैं। एकदम ये समोसा मैदे के समोसे से भी बहुत अच्छा और बहुत यम्मी तैयार होगा। टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। यहाँ पर देखिए हमारा ये समोसे का कलर एकदम बदल चुका है। आप लगातार वीडियो में देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर वीडियो को स्किप नहीं किया है। यहाँ पर देखिए हमारा ये समोसा रेडी हो चुका है। इसे इस तरह से छन्नी से निकाल लेंगे और एक स्टेनर पे रख लेंगे। स्टेनर पे अगर हम इसे नहीं रखेंगे तो समोसा हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। और बचे हुए समोसे को भी इसी तरह से तेल में हमें इसे फ्राई करना है। गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखना है और इसे भी पलट पलट करके हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। सारे समोसे को मैंने तेल में डाल दिया है और इसे मैं लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर रही हूँ। समोसे को फ्राई करने में ही जो ट्रिक है वो जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि समोसा अगर सॉफ्ट हो जाता है तो समोसा खाने में मज़ा नहीं आता है। यहाँ देखिए हमारे समोसे का कलर जो है बदलना शुरू हो चुका है। समोसा में कोई बबल्स नहीं आया है। सेकेंड बैच का भी जब हम समोसा डाल रहे हैं तो उसका भी तेल हम हल्का सा ठंडा कर लिए हैं। यहाँ पे देखिए समोसे का कलर एकदम बदलने लगा है और इसे चलाते हुए घुमाते हुए हमें इस तरह से फ्राई करना है। यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होने तक समोसे को हम फ्राई करेंगे। एकदम क्रिस्पी और यम्मी सा हमारा समोसा तैयार होता है। ये भी हमारा समोसा तल गया। देखिए कितना यम्मी सा कलर इसका आया है और लग रहा है ना लाजवाब। अब इसे हम स्ट्रेनर में निकाल करके साइड से रख लेते हैं और यहाँ पर मैंने इतने सारे समोसे रेडी कर लिए हैं। ये देखिए हमारा यम्मी सा क्रिस्पी सा समोसा बनके तैयार है आलू का। अब इसे हम करते हैं सर्व। एक सर्विंग प्लेट में मैंने यहाँ पर टमाटो सॉस लिया है। आप चाहें तो हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, फीलिंग कितनी अच्छे से भरी हुई है और कितनी क्रिस्पी है। ये देखिए ये हमारा आटा का यम्मी सा समोसा बन के तैयार है, जो टेस्ट में तो बहुत अच्छा है ही है, लेकिन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। इसमें मैदे का यूज़ नहीं किया गया है, amchur पाउडर का यूज़ नहीं किया गया है, इसलिए ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा है। और इस तरह से हम घर में इस आटे के समोसे को बना करके अपने फैमिली फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस।